हेलो फ्रेंड्स जेसी किष्णा जे मातादी जेसरी शाम कैसे हैं दूस्तो आशा किरतियों आपसे भी बहुत अच्छे होंगे दिखें आज का टॉपिक बहुत ही अच्छा है बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक है बहुत ध्यान से सुमनियेगा समझियेगा आज हम आपको बत इश्वर अगले साथ दिनों में आपके कौन से इच्छा पूरी कर रहे हैं इसके साथ दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरू करें कमेंट सेक्षिन में जय मातादी कि जयकार है और अपने माइन की डाउट्स हमारे साथ क्लियर करना बिल्कुल ना भूले चैनल को सब्सक्राइब करें बल आइकन को प्रेस करें साथ ही वीडियो को शेर करना बिल्कुल ना भूले तो शुरुआत करते हैं हर हर महादेओ का नाम लेकर स्क्रीन पर जो दो केक दिखाए देरें उन्हें से जल्दी से एक पिल चूस कर लिजे उसके बाद हम देखते ह अखिर क्या लिखा है अगले साथ दिनों में इश्वन ने आपके लिए फ़स्ट नमबर का पिल जिसके ने भी चूस करा है देख लेते हैं अगले साथ दिनों में आपके लिए क्या खुस खबरी है क्या कहना चाहते हैं इश्वर आप से योजिना जो प्लानिंग कर रहें माइन में उसे आगे बढ़ाने का रास्ता आपको मिलने वाला है जिसे आपका काम जो आप सोच रहे हैं जो टारगेट है वो आपका आगे बढ़ेगा थोड़ी सी बेचे नहीं है मन में दिल घबरा रहा है लेकिन लक्ष पर कॉंसेंट्रेट रखें आर्थिक पक्ष को मजब बनाने पर ध्यान दे साथ ही भविष्य की जर्रोतों की वज़े से आपको तनाव हो सकता आप बार बार यही सोचते रहते हैं कि भविष्य में ऐसा होगा वैसा होगा तो क्या करेंगे यह चीज होगी तो क्या करेंगे अभी से भविष्य के वारे में इतनी चिंता करना ठी बिठाना है कॉंसेंट्रेट बिठा करके उस पर वर्क स्टार्ट करना है बाकि जो होगा इश्वर की मर्जी हमें ज्यादा सोचेंगे तो हम जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे आपके द्वारत तह की गई योजना पर काम करने के लिए लोगों का साथ भी आपको प्रा आप तो होने वाला है कोई महिला है या तो आपकी जीवन संगीनी हो सकती है आपकी साथी हो सकती बेस्ट फ्रेंड हो सकती है क्लोज रिलेटिव हो सकती है आपकी पडोसी हो सकती है या आपकी शुबचिंतक हो सकती है यह महिला कहीं ना कहीं आपके करियर के मांग दर्शन क के लिए आपकी मदद करेगी और इसका जो मागदर्शन रहेगा यह आपके लिए बहुती उप्योगत भी साबित होगा अपने काम के लिए उत्सा बढ़ता हुआ आपका नजर आ रहा है इस करण काम के क्वालिटी को सुधाना भी आपके लिए संभव होगा आर्थिक पक्ष मझबूत बनाने के लिए जो परियास अभी आप कर रहे हैं जितनी लगन और महनत से आप कारे कर रहे हैं वो महनत भी आपकी बहुत जल्द सफल होने वाली है कुछ बातों से आपको नाराजगी महसूस हो रही है तो वो बाते दूर होने की उमीद आपको करनी चाहिए जित लड़ाई जगड़ा हुआ है जिस वज़े से उस इंसान से आपकी दूरी बन गए उस दूरी की वज़े से आपको हर वक्त कुछ ना कुछ जब भी उसके भारे में यादा था आपको थोड़ा सा टेंशन हो जाता है तो टेंशन नहीं लेना है देखिए जो लिखा है इश्व करते हुए नजर भी आ रहे हैं देखिए बहुत सही दिशा में चल रहे हैं बहुत सही रास्ते पर चल रहे हैं पस लगन और इमानदारी से पूरी तरह से कारी में जुड़ जाए कॉंसंट्रेटर के बहुत जल्द आपको वो सफलता मिलेगी जिस सफलता के लिए आपकी आ और भविष्ची की योजनाओं पर काम करना शिरू कर दीजिए पेसो से संबंदी जो दिकत हैं आपकी इतने दिनों से वो दूर होती है भी नजर आ रही काफी टाइम से आप पैसो के लिए परिशान हो रहे थे टेंशन ले रहे थें करियर में भी आपकी जो इस्थिरता आ आपको मिलने वाली है पिल नमबर सेकंड की अगर हम बात करें दोस्तों जिसकी नभी सेकंड पिल चुसकरा देख लेते हैं अगले साथ दिन आपके लिए कैसे रहेंगे आलस और बैचेनी का प्रभाव बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा आलसी हो रहे हैं इस कारण किसी भी काम को आप बहुत ध्यान से नहीं कर पारे हैं और समय पर भी पूरा नहीं कर पारें जिस वज़े से काफी बैचेनी आपको महसूस होती है समय निकल जाता है problem create करनी पड़ती है लोगों की भी सुननी पड़ती है बहुत के अधिकारियों की सुननी पड़ती है तो सबसे पहले आलस को अपने उपर हावी न होने दे थोड़ा धर्म कर्म के प्रती भी आगे आएं सुबह जल्दी उठे नहाएं धोएं उसके बाद में आपको ज़्यादा से ज़्यादा धर्मिक कारियों पर ध्यान देना चाहिए सुबह ऑफिस जाने से पहले एक बार मंदीर जरूर जाएं मंदीर नहीं जा सकते तो घर में दो अगरबती लगा कर जाएं लेकिन धर्म कर्म के मामले में हमेशा आगिर हैं लोगों की द्वरा बोली गई बातें आपको आपके लक्ष से भठकाने की कोशिश करेगी लेकिन आपको इन बातों को इग्नोर करते होगा अपने लक्ष को पानी की कोशिश करने हैं आर्थिक पक्ष को ठीक से आप नहीं संभाल पाने जिससे नई समस्या हैं और उत्पन हो रही है तो सबसे में परिभार से संबंदी बातों में आपकोस को होगी अपिक्षित लोगों के साथ प्राप्त होने की कारण अठके कामों को आगे बढ़ाना आपके लिए समबव होगा परिवार के लोगों के साथ इस पस्ट रूप से बातचित करते व्यक्तिकर दाइरे को बनाय रखना आपके लिए जरूरी होगा एक सधी कामों की जिम्मदारी बिल्कुल ना ले मानसिक रूप से आप खुद को कमजोर समझ रहे हैं इस कारण आपको चिड़चिड़ापन महसूस हो रहा है लोगों को जो आपने मदद करें इस वच्चे से कुछ हद तक आपका कहीं न कहीं नुकसान होता हुआ दिखाए दे रहा है लोगों की द्वारा जो आपकी मदद की जा रही है उससे आपको नुकसान हो रहा है लेकिन लोगों के साथ किस प्रकार से संभन्द रखना इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि कई बार आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं रिलेशन में बहुत ज़्यादा लोगों की मदद करने के लिए ततपर रहते हैं लोग भी आपसे बहुत ज़दे अट्रेक्ट हो जाते हैं तो ये चीज़े कहीं न कहीं आपके नुकसान का कारण भी बनती है पैसों से समधी लिए गए लेंदेन गलत साबित होंगे परिवार के लोगों की नाराजगी का सामना करना पड़ेगा आपके पक्ष को समझने के लिए परिवार का कोई भी व्यक्ति अभी आपके साथ खड़ा नहीं होगा जब तक बातें इस पस्ट रूप से मालूम नहीं होती तब तक लोगों के सामने समस्या का जिक्र बिलकुल ना करें काम से समझने हर एक बात पर भारिके से ध्यान लगा और काम को करें आपकी गलती ही नुकसान का कारण बनेगी काम को दोबारा करने से वक्त जाय हो सकता है तो खुद पर विश्वास बढ़ाने की कोशश करें वेक्तिकत विकास में रुकावटे भी आ सकती हैं परिस्तिती जल्द ही आपके पक्ष में बनती ही नजर आएगी जीवन में जितना संघर्ष आपने अभी तक किया है उसका फल आपको मिलेगा प्रॉपटी से समझने किये गए लेंदेन की वज़े से आर्थिक परिस्तिती सुधरेगी रियल स्टेट से जुले लोगों को फायदा होगा किसी भी प्रकार के निर्णे को अमल में लाने से पहले है उसके परिणामों की चिंता जर्रों से ज़्यादा आपको सदा सकती है वर्तमान से समझनी बातों पर ध्यान देकर भविश्य को सुधारे इस बात को समझे डर को दूर करने की कोशिश करें सहत के लिए जागरू करें और जीवन शेली में बदलाव करें आपके लिए जरूरी होगा जीवन में किस प्रकार से बदलाव आ रहे उसका सर सहत पर होगा और कारेशमता कम होगी मानसिक बेचे नी बढ़ती है नजरार जी खुद को मजबूत बनाये रखने की कोशिश करें साथ यह भी ध्यान रखें दोस्तों कि जीवन में हमेशा जो भी होता है अच्छे के लिए होता है तो हमें भी हमारे जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करना चाहिए लाइफ में और अगले साथ दिन आपके बहुत धहतरीन गुजरने वाले हैं एक इच्छा है आपकी जो दिल से पूरी होने वाली है बस उस इच्छा पर कॉंसेंट्रेट बनाये रखें उस इच्छा के लिए कुपाय करें शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पे जाके सरसो का तेल का दीपक शाम के समय में लगा दे और वहां अपने इच्छा बोलकर एक लाल धागा वहां पर कही भी उस मन पीपल के पेड़ के आसपास बांदे जरूर साथ शनिवारा पैसा करेगा आपके इच्छा जरूर पूरी होगी और अगले साथ दिनों में जो भी शनिवारा इस दिन से आप ये शरुवात कर सकते हैं तो दोस्तों जीवन में हमेशा भगवान का धियान करते हुए आगे बड़े और जैसा हमने आपको बताया इस उपाय को अगर आप अगले साथ दिनों में शुरुवात कर लेते हैं तो शनिवार साथ होने से पहले आपकी जो भी मनुकामना है जरूर पूरी होगी तो वीड जलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए जय माता दी हर हर माहत दियो